नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल POOJA GHAR SANSAR में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं leg up the wall position के बारे में कि ये कितनी देर तक करना चाहिए जिससे कि आप जल्द से जल्द कंसीव कर पाएंगे। काफ़ी सारी महिलाएं इस पोजीशन की वजह से कंसीव कर चुकी हैं। तो बहुत सारी लेडीज़ ये क्वेश्चन करती हैं कि ma'am leg up the wall position में कितने समय तक लेटे रहना है, इंटरकोर्स के पहले करना चाहिए या बात करना चाहिए और कितने देर तक करना चाहिए और कब तक कंसीवमेंट इस वजह से हो जाती है पोजीशन के कारण। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है आपके लिए, तो इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा और वीडियो पसंद आएगी तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और जो भी नए हैं चैनल पर वो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि leg up the wall position क्या होता है। जब भी आप इंटरकोर्स करते हैं उसके पहले या बाद में करना होता है। तो जब आप इंटरकोर्स करते हैं आप कंसीव करने के लिए, तो दोस्तों सबसे पहली बात ये है कि जब आप कंसीव के लिए काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहे हैं और आपको कंसीव नहीं हो पा रही है, तो सबसे पहली बात ये समझ लीजिए कि आपका जो इंटरकोर्स है वो आपके पीरियड आने के दिन को काउंट करने के बाद 10 दिन निकाल दीजिए अगले, और उसके बाद जो 10 दिन होते हैं अगले उस टाइम में ही आपको इंटरकोर्स करने से फ़ायदा मिलता है। और ये वाला भी पोजीशन उसी समय ट्राई करना है, तभी ये पोजीशन आपके काम करेंगे और जल्द से जल्द कंसीव हो पाएगा। क्योंकि पीरियड आने वाला जो डेट होता है उसके अगले 10 दिन को छोड़ के और बाकी के जो 10 दिन होते हैं, यानी बीच का जो दस टेन डेज होता है, इस समय आपका फर्टाइल डे होता है और इसी समय आपका ओवुलेशन भी होता है, यानी आपकी ओवरी से अंडा फिलोपियन ट्यूब तक आ पाता है। ओवुलेशन पे काफ़ी सारे वीडियो मैं बना चुकी हूँ, आपको वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके देखना पड़ेगा और काफ़ी सारे वीडियोज़ नॉलेजेबल है। ओवुलेशन अगर नहीं पता है आपको तो आप ज़रूर इस चीज़ को देखिएगा वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके, क्योंकि आप जल्द से जल्द कंसीव करना चाहते हैं तो आपके लिए ओवुलेशन समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हर महिला का जो भी पीरियड साइकिल होता है, जिस भी डेट को आता है, उससे अगले 10 दिन के बाद उनका ओवुलेशन टाइम होता है, यानी ओवरी से एक एक मैच्योर्ड एग रिलीज होता है और ये आती है फिलोपियन ट्यूब में। यहाँ पे 72 आवर्स तक ये एग रहती है और यहीं पे अगर स्पर्म आता है और फर्टिलाइजेशन होता है तो फिर फिलोपियन ट्यूब से यूट्रस में जाके इम्प्लांटेशन की प्रक्रिया होती है। तो ये काफ़ी ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है समझना, आप ज़रूर ओवुलेशन की वीडियो को भी देखें। और इस पोजीशन में अब आपको कितने रहना चाहिए ये बता देती हूँ मैं। तो सबसे पहली बात ये है दोस्तों, जब आप इंटरकोर्स करें तो आपके कमर के पास एक पिलो ज़रूर रखें और इंटरकोर्स जब आपका ख़त्म हो जाए, समाप्त हो जाए, उसके बाद आपको करीब 25 टू 30 मिनट्स इसी पोजीशन में रहना चाहिए, leg up the wall position में। इससे क्या होता है कि जो आपके हस्बैंड का सीमन है वो आपके अंदर ज़्यादा देर तक रहेगा और इसी सीमन में ये जो सीमन है ये आपके बर्थ कनाल तक जो रहता है डिपॉजिट हो जाता है और यहाँ से जो स्पर्म है वो जाते हैं फिलोपियन ट्यूब्स में, जहाँ पे आपके एग है और वहीं पे फर्टिलाइजेशन होता है और यहाँ से जो है एक एम्ब्रायो जो है वो जाती है फिर इम्प्लांटेशन के लिए यूट्रस में, और फिर यहाँ इम्प्लांट होता है जहाँ पे भ्रूण का निर्माण होता है, ब्लड सर्कुलेशंस वगैरह तेज़ हो जाते हैं, ब्लड सप्लाई बढ़ जाता है और फिर एक हेल्दी बेबी आगे जाके डेवलप करता है। तो दोस्तों, काफ़ी सारी महिलाएं ये भी पूछती हैं कि leg up the wall position करने के बाद हमें वॉशरूम जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो देखिए, जब आपका इंटरकोर्स हो गया है, आपने 25 टू 30 मिनट आपको इसी पोजीशन में रहना है। या तो आप किसी वॉल का सहारा ले सकते हैं, आप किसी भी स्टूल कुर्सी का सहारा ले सकती हैं, या फिर आप अपने हस्बैंड की हेल्प ले सकती हैं। और 25 टू 30 मिनट के बाद आपको वॉशरूम जाना चाहिए, क्योंकि आप जो सीमन होता है उसका कुछ पार्ट आपके निचली भाग में भी लगा होता है आसपास, जो कि बाद में इन्फेक्शन का काम करता है। तो आपको इन्फेक्शन से भी बच के रहना चाहिए अगर जल्दी कंसीवमेंट चाहते हैं तो। तो आप वॉशरूम जा सकती हैं, वॉशरूम का यूज़ कर सकती हैं। 25 मिनट के अंदर ही जो स्पर्म है वो आपके बर्थ कैनाल में डिपॉजिट होने के बाद आपके फिलोपियन ट्यूब तक चला जाता है। यह काफ़ी फास्ट होती है प्रक्रिया, इस वजह से आपको इससे ज़्यादा लेट के नहीं रहना है, बस आपको 25 टू 30 मिनट ही करना है। बहुत सारे कंसीवमेंट के लिए ये भी पूछते हैं कि मैम कब तक ये ट्राई करना चाहिए। तो देखिए, ये ट्रिक जो है आपकी किस मंथ में काम करेगी, आप सही तरीके से ओवुलेशन के समय ही ये वाली पोजीशन यूज़ कर रहे हैं तो बहुत जल्दी कंसीव हो जाएगी। लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगी कि जब तक आपकी कंसीवमेंट नहीं होती है तब तक आप इस पोजीशन को बरकरार रखें, यानी आप एक दो महीने तीन महीने ट्राई करके छोड़े ना, आप इसको कंटिन्यू करें, आपको जल्द से जल्द रिजल्ट पॉजिटिव ज़रूर मिलेगा दोस्तों। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आप और भी कुछ जानना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आई है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा वीडियो में आपको क्या अच्छा लगा, और अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा ताकि किसी भी ज़रूरतमंद तक ये वीडियो पहुंच जाए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, टेक केयर, नमस्कार।